हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो एक डिमांडिंग वीडियो। तो मेरे पास कमेंट आए तो उन्होंने मुझसे बोला था कि सर आप ब्लड रिपोर्ट के बारे में बताइए कि हम ब्लड रिपोर्ट देख के कैसे इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं और किस बीमारी में कौन सा टेस्ट कराया जाता है। तो चलिए फिर आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आपको इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहना है। तो जो सबसे पहला टेस्ट है वो हमारा CBC, जिसका फुल फॉर्म होता है कंप्लीट ब्लड काउंट। तो आपको इसके नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे जितने भी हमारे ब्लड में जो भी मटेरियल अवेलेबल होते हैं उनकी स्टडी की जाती है, उनका पूरा काउंट लिया जाता है। तो यहाँ पे आपको नाम से ईजिली पता चलता है, लेकिन जो रिपोर्ट आती है उसमें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा आइडेंटिफाई की जाने वाली चीज़ें वो हमारी चार तरह की होती हैं। जो सबसे पहली वो हमारी हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन एक ऐसा मटेरियल होता है जो कि हमारे ब्लड के लेवल को बताता है कि हमारी बॉडी में कितना ब्लड है। फिर जो नेक्स्ट हमारा टीएलसी, जो टोटल ल्यूकोसाइट काउंट होता है, जिसको हम डब्ल्यूबीसी के नाम से जानते हैं, जो कि हमारी बॉडी में डिफेंस मैकेनिज्म का काम करते हैं। अगर इनकी संख्या अगर हमारी बॉडी में कम ज़्यादा हो जाती तो इस समय पता चल जाता है कि हमारी बॉडी में इन्फेक्शन हो रहा है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा ईस्नोफिल, इसके थ्रू हमें पता चल जाता है कि हमारी बॉडी में एलर्जी रिएक्शन तो नहीं हो रही है। फिर जो नेक्स्ट हमारा प्लेटलेट्स, तो प्लेटलेट्स होती हैं जिनको आप प्लेटों के नाम से भी जानते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। तो यहाँ पे आप इससे भी आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि आपकी बॉडी में ये टाइफाइड है या मलेरिया या कोई अदर बीमारी तो नहीं है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं इसकी ब्लड रिपोर्ट। तो यहाँ पे आपको एक इमेज दिख रही है जो कि CBC रिपोर्ट है। तो यहाँ पे आपको पूरा रिपोर्ट में दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको हीमोग्लोबिन मिल जाए, यहाँ पे आपको टीएलसी मिल जा रही है। तो यहाँ पे देखिए जो हीमोग्लोबिन है और यहाँ पे आपको साइड में नॉर्मल रेंज भी मिल जाती है कि कितनी नॉर्मल रेंज रहनी चाहिए। और यहाँ पे आपको रिपोर्ट में दिख जाता है कि यहाँ पे देखिए आपका रिजल्ट क्या आया जो कि आइडेंटिफाई हुआ है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा हीमोग्लोबिन है इस रिपोर्ट का जो है 14.2, और यहाँ पे देखिए नॉर्मल रेंज यहाँ पे बता रहा है 12 से 18 तक। अगर आपके इतने बीच में तो आप बिल्कुल नॉर्मल, इसमें आपको कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट हमारा टीएलसी, तो टीएलसी के थ्रू हम इजीली आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि हमारी बॉडी में कोई भी इन्फेक्शन तो नहीं हो रहा। तो यहाँ पे देखिए जो टीएलसी की वैल्यू वो 2800 और जो कि बोल्ड भी हो रखा है, तो यहाँ पे मतलब बॉडी में इन्फेक्शन हो रहा है। जिस भी पेशेंट की ये रिपोर्ट है तो उसकी बॉडी में इन्फेक्शन है। पर जो यहाँ पे मैंने आपको चार चीज़ें बताई, तो यहाँ पे देखिए ईस्नोफिल्स भी है, यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो ईस्नोफिल की वैल्यू है वो बिल्कुल नॉर्मल है। नेक्स्ट हमारा आरबीसी काउंट है और प्लेटलेट्स, जो चार तरह की चीज़ें जो कि हम इजीली इस रिपोर्ट में आइडेंटिफाई करते हैं। और यहाँ पे जो हमारा लास्ट वन जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है CBC का, वो होता है हमारा प्लेटलेट्स। तो यहाँ पे देखिए जो प्लेटलेट्स हैं उनकी भी यहाँ पे वैल्यू कम हो रखी है और यहाँ पे देखिए आपकी डेढ़ लाख से ऊपर होनी चाहिए थी। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम इजीली CBC की रिपोर्ट को देखते हैं। अब जो नेक्स्ट टेस्ट आता है वो हमारा Widal test, जो कि आपका टाइफाइड फीवर में किया जाता है। अगर किसी भी पेशेंट को काफ़ी दिन से बुखार आ रहा है तो उस कंडीशन में डॉक्टर Widal test की सलाह देते हैं और इसको टाइफाइड फीवर के टेस्ट से भी जाना जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसकी रिपोर्ट के बारे में।
तो आपके सामने ये जो रिपोर्ट है जो Widal test की, जो टाइफाइड के नाम से भी जाना जाता है, तो यहाँ पे आपको अलग अलग तरह की जो टायर होती है इसकी, उसको हम यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने आपको बताया था, अपनी एक वीडियो मैंने इस पर प्रॉपर बना रखी है, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये जो है जो साल्मोनेला टिफी के नाम का एक बैक्टीरिया होता है, इसके थ्रू जो टाइफाइड है वो हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए उसी की यहाँ पे पुष्टि करने के लिए, उसी को आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पे ये टेस्ट किया जाता है। तो यहाँ पे अलग अलग इसकी जो टाइडर होती है, तो यहाँ पे देखिए साल्मोनेला टिफी ओ, साल्मोनेला टिफी एस, ये अलग अलग तरह की होती हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे अगर आपकी जो 120, 140 यहाँ पे आपको जो दिख रहे हैं, ये सारी सीरीज दिख रही है, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख रही है कि यहाँ पे जो माइनस माइनस लिख के आ रहा है, अगर इसी जगह पर अगर प्लस प्लस होता है तो उस कंडीशन में जो पेशेंट होता है उसको टाइफाइड होता है। तो यहाँ पे देखिए अगर आपका यहाँ पे 120 पे प्लस होता है या आपकी यहाँ पे 140 पे प्लस होता है, तो यहाँ पे आपको जो प्लस प्लस होते चले जाते हैं, तो इसका मतलब किसी पेशेंट को टाइफाइड या टाइफाइड वाला बैक्टीरिया वो उसकी बॉडी में ग्रोथ कर चुका है। और आपको नीचे रिपोर्ट में दिख रहा भी होगा, जो ये क्लियरली यहाँ पे लिख दिया इस रिपोर्ट में कि जो आपका जो Widal test है वो बिल्कुल नेगेटिव है, पेशेंट को कोई भी टाइफाइड फीवर नहीं है। तो इसके थ्रू भी आप इजीली आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो अब जो नेक्स्ट टेस्ट है वो हमारा एमपी टेस्ट, जिसका नाम फुल फॉर्म होता है मलेरिया पैरासाइट। अगर किसी भी पेशेंट में मलेरिया के लक्षण देखे जाते हैं तो उस कंडीशन में मलेरिया वाला टेस्ट करा जाता है। तो जैसा कि मैंने इस पर भी एक प्रॉपर वीडियो बना रखी है, आप इसको देख सकते हैं। और यहाँ पे जो मलेरिया है तो वो चार तरह का होता है, और जो कि सबसे ज़्यादा कॉमन होता है वो आपको होता है फैल्सीपेरम और वाइवैक्स, जो कि आपको नॉर्मली देखने को मिल जाता है। और ये दो तरह के जो कि बहुत ही ज़्यादा रेयर होते हैं। और ये जो टेस्ट होते हैं जो भी एक एंटीजन रैपिड टेस्ट से किया जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। तो अब बात कर लेते हैं इसकी रिपोर्ट के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो रिपोर्ट दिख रही है जो कि एक मलेरिया एंटीजन टेस्ट किट है, तो यहाँ पे देखिए उसके थ्रू यहाँ पे किया गया है, जो कि यहाँ पे आपको मैंने आज जैसा कि बताया था जो कि सबसे ज़्यादा कॉमन है, तो उन्हीं पे जो आइडेंटिफिकेशन किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है। तो यहाँ पे आपको ये दोनों चीज़ें यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रही है नेगेटिव है, तो मतलब पेशेंट में किसी प्रकार का मलेरिया पैरासाइट का इन्फेक्शन नहीं है, पेशेंट बिल्कुल ठीक है, उसमें मलेरिया की पुष्टि नहीं है। तो इसके थ्रू यहाँ पे और इस तरह से हम इजीली रिपोर्ट को देख सकते हैं। तो अब जो नेक्स्ट टेस्ट है वो हमारा काफ़ी ज़्यादा कॉमन टेस्ट है, जो कि एक तरह का ब्लड ग्लूकोज टेस्ट बोला जाता है, जिसमें आप कह सकते हैं आप अपनी डायबिटीज़ को मेज़र करते हैं। तो यहाँ पे देखिए वैसे तो आजकल सभी के घर पे ये डिवाइस आ चुकी है, क्योंकि डायबिटीज़ वो काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो चुकी है। तो यहाँ पे जो डायबिटीज़ है तो दो तरह से टेस्ट की जाती है, एक होती है फास्टिंग और एक होती है रैंडम। फास्टिंग का मतलब होता है आप जब खाना खाए नहीं होते हैं, हम कह सकते हैं आप जब खाली पेट होते हैं तो उस कंडीशन में आपकी डायबिटीज़ टेस्ट की जाती है। तो और नेक्स्ट है वो हमारा रैंडम, जब आप खाना खा लेते हैं उसके बाद आपकी जो डायबिटीज टेस्ट की जाती है उसको हम रैंडम बोलते हैं। और एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे समझने वाली है कि यहाँ पे अगर आप खाली पेट टेस्ट कराते हैं तो उस कंडीशन में आपकी जो डायबिटीज़ है वो 70 से 100 के बीच में आ जाती है, तो आपको कोई भी प्रकार की डायबिटीज़ नहीं है। और अगर आप रैंडम में करा दें तो उस कंडीशन में आपकी जो डायबिटीज़ है, अगर आपकी डायबिटीज़ 140 से नीचे आती है तो उस कंडीशन में आपको कोई भी डायबिटीज़ नहीं है। अगर आपकी 140 से ऊपर आती है या आपकी खाली पेट वाली 100 से ऊपर आती है तो उस कंडीशन में आप प्री डायबिटिक्स पेशेंट हैं, इसमें आपको ट्रीटमेंट की जल्दी आवश्यकता होती है।
तो आपके सामने यहाँ पे एक रिपोर्ट है जो कि यहाँ पे ब्लड शुगर की जो रैंडम रिपोर्ट यहाँ पे की गई, जो कि यहाँ पे रिपोर्ट में क्लियरली लिख रखा है। तो यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे जो रैंडम किया गया है तो उस कंडीशन में जो पेशेंट की जो शुगर है वो 74 आई है, मतलब पेशेंट को किसी प्रकार की डायबिटीज़ नहीं है। और यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे नॉर्मल रेंज भी दिख जाती है, अगर आपकी 70 से 120 में आती है तो आपको किसी प्रकार की डायबिटीज़ नहीं है। जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे जो डायबिटीज़ आई वो 74 आई है, तो यहाँ पे पेशेंट को किसी प्रकार की डायबिटीज़ नहीं है। और यहाँ पे जो एम जी पर डी एल मतलब मिलीग्राम पर डेसीलीटर यहाँ पे इसकी एसआई यूनिट होती है। और अगर आप एक मेडिकल स्टूडेंट हैं तो आपको इसके बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। तो अब जो नेक्स्ट टेस्ट है वो हमारा LFT टेस्ट, जिसका फुल फॉर्म होता है लीवर फंक्शन टेस्ट। तो आपको नाम से समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके लीवर से बात की जा रही है। तो आपकी बॉडी से ब्लड निकाल के उसको लेबोरेटरी में ले जाके उसका आइडेंटिफिकेशन किया जाता है। तो उस कंडीशन में जब आपकी रिपोर्ट आती है तो वहाँ पर आपकी जो रिपोर्ट में तीन चीज़ें जो कि नॉर्मली देखी जाती हैं, तो वो हमारे बिलीरुबिन की आपकी लिवर में बिलीरुबिन का कंसंट्रेशन कितना है, नेक्स्ट हमारा एसजीपीटी और फिर नेक्स्ट होता है हमारा एसजीओटी, जो कि तीनों ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं। तो यहाँ पे अगर आपकी बॉडी में बिलीरुबिन का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है तो उस कंडीशन में आपको पीलिया या हम कह सकते हैं उसको जॉन्डिस है, या आपके लीवर में कोई ना कोई डिजीज़ है, या आपको एनीमिया वाली दिक्कत है, आपकी बॉडी में खून की कमी हो रही है, तो यहाँ पे बिलीरुबिन के थ्रू हम ईजिली आइडेंटिफाई कर लेते हैं। फिर जो नेक्स्ट हमारा एसजीपीटी और होता है हमारा एसजीओटी, ये जो दोनों तरह के हैं जिसमें आपकी पता लग जाता है कि आपका लीवर है उसकी फंक्शन कैसी है, क्या आपका लीवर वो प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, या आपके लीवर में कोई डिजीज तो नहीं है। तो अब बात कर लेते हैं LFT report के बारे में। तो यहाँ पे आपको एक रिपोर्ट दिख रही है जो कि लीवर फंक्शन टेस्ट की रिपोर्ट है। यहाँ पे एक पेशेंट का आइडेंटिफिकेशन किया गया, तो यहाँ पे आपको पूरा रिपोर्ट में बिल्कुल फुल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिख रही है। और जो कि आपके लिए अगर आप न्यू हैं, आप एक मेडिकल स्टूडेंट हैं, आप नया सीख रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपके लिए जो इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है आपके लिए नॉर्मल रेंज। आपको नॉर्मल रेंज अगर पता है तो आप ईजिली किसी भी रिपोर्ट को ऐसे ही देख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने आपको बताया था बिलीरुबिन यहाँ पे आपको देखना पड़ता है, नेक्स्ट हमारा एसजीओटी देखना पड़ता है, नेक्स्ट हमारा एसजीपीटी। तो ये तीनों चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं और आप इसी के थ्रू आप नॉर्मल रेंज से आपको मिलाना और जो आपका रिजल्ट आया उन दोनों को आपको मैच करना और आप उसी के थ्रू ईजिली आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि आपके लिवर में या आपको कोई और दिक्कत तो नहीं है। तो अब जो नेक्स्ट टेस्ट है वो हमारा KFT टेस्ट, जिसका फुल फॉर्म होता है किडनी फंक्शन टेस्ट। तो यहाँ पे आपको इजीली नाम से पता चल रहा होगा कि यहाँ पे आपके किडनी से रिलेटेड बात की जा रही। तो यहाँ पे जो आपका टेस्ट किया जाता है तो उस कंडीशन में आपका जो तीनों चीज़ें जो यहाँ पे मैंने लिख रखी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए केराटिनिन, यूरिया और यूरिक एसिड, ये आपकी किडनी में अवेलेबल होते हैं और ये एक तरह के बेस्ट मटेरियल होते हैं जो कि हमारी बॉडी से बाहर निकलना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आपकी बॉडी से ये बाहर नहीं निकल पा रहे हैं तो उस कंडीशन में आपकी बॉडी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है। तो हम इन्हीं तीनों चीज़ों को ईजिली आइडेंटिफाई कर लेते हैं ब्लड रिपोर्ट के थ्रू।
तो आपको यहाँ पे सामने KFT की रिपोर्ट दिख रही है, जो कि एक किडनी फंक्शन टेस्ट का एक रिपोर्ट है, जो कि आपका सैंपल लिया गया था, तो वहाँ पे उसका आइडेंटिफिकेशन के लिए भेजा गया था और जो रिपोर्ट है वो यहाँ पे आई हुई। तो यहाँ पे देखिए आपको मैंने तीन चीज़ें बताई थी, केराटिनिन और आपको यूरिक एसिड और यूरिया। जो मैंने आपको तीन चीज़ें बताई, तो आप इन तीनों चीज़ों को आपको इनको आइडेंटिफाई करना है कि आपकी ये किडनी से कितना अमाउंट में बाहर निकल पा रहे हैं या आपकी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो पा रहे हैं या नहीं। तो यहाँ पर आपको रिपोर्ट में दिख रहा है कि यहाँ पर एरो भी लगा रखे हैं कि ये आपकी बॉडी में ये इसका एक्सेस है वो यहाँ पर बढ़ चुका है और यहाँ पे अगर आप नॉर्मल रेंज से मैच करेंगे तो ये बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहे हैं। इस कंडीशन में जो बेस्ट मटेरियल है वो आपकी बॉडी में बढ़ चुका है और आपकी बॉडी वो टॉक्सिसिटी हो चुकी है। तो अब जो नेक्स्ट टेस्ट है वो आपके किसी प्रकार के जो आपके ब्लड से रिलेटेड नहीं है। यहाँ पे मैंने आपकी जो नॉलेज के लिए ये पॉइंट रखा है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपने काफ़ी सारे पेशेंट्स को देखा होगा कि अपने वो अपने एब्डोमिनल एरिया में काफ़ी ज़्यादा पेन बताते हैं और अगर वो पेन काफ़ी लंबे समय से होता हुआ आ रहा है तो हो सकता है उसके पेनक्रियाज में या उसके किडनी में पथरी होने के चांसेस हो सकते हैं। तो उस कंडीशन में डॉक्टर हैं उसको Ultrasound जो सजेस्ट करते हैं, तो उस कंडीशन में हम Ultrasound की रिपोर्ट से ईजिली कैसे आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि जो किडनी का जो स्टोन है वो कितने साइज़ का है, कौन सी जगह पर है। तो हम इस वीडियो के माध्यम से समझने वाले हैं और मैं आपको इस वीडियो में आपको रिपोर्ट भी दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरे सामने एक रिपोर्ट है Ultrasound. तो यहाँ पे देखिए जो रिपोर्ट है बिल्कुल क्लियरली बोल रही है। तो यहाँ पे देखिए जो आपका लिवर है बिल्कुल नॉर्मल है, गाल ब्लैडर आपका बिल्कुल नॉर्मल है, पेनक्रियाज नॉर्मल है, आपकी जो स्प्लीन है जिसको हम हिंदी में प्लीहा बोलते हैं वो भी नॉर्मल इन साइज है। और जो नेक्स्ट है वो हमारा किडनी का पार्ट जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो यहाँ पे देखिए आपको किडनी में दिख रहा होगा कि आपकी जो किडनी है बिल्कुल नॉर्मल इन साइज है, पोजीशन भी उनकी फिक्स है, लेकिन आपको यहाँ पे हाईलाइट दिख रहा होगा जो कि आपका नीचे वाला पॉइंट है कि यहाँ पे लिखा है फ्यू कैलकुलाई। तो यहाँ पे देखिए जो आपकी कैलकुलाई जिसको हम हिंदी में स्टोन बोलते हैं जो कि आपकी किडनी वाले पार्ट में हो सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए रिपोर्ट में बिल्कुल क्लियरली लिख रखा कि आप जो भी पेशेंट है जिसकी ये रिपोर्ट है तो उसके किडनी में स्टोन है और जो स्टोन का साइज़ है वो आपका 3.7 mm का साइज़ है जो कि काफ़ी ज़्यादा है और उस कंडीशन में हो सकता है कि पेशेंट को जो ऑपरेशन सजेस्ट किया जाए। तो यहाँ पे देखिए आपकी जो लेफ्ट किडनी में यहाँ पे बोला गया कि जो आपकी कैलकुलाई अवेलेबल है। तो यहाँ पे देखिए ये थी कुछ Ultrasound की रिपोर्ट जो कि आप इजीली किसी पेशेंट की देख सकते हो और आप इजीली आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको काफ़ी सारी रिपोर्ट्स यहाँ पे कवर अप कर दी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पे लाऊं ताकि आपको और नई जानकारी मिल सके।